Hello everyone, welcome to Lakshya Airforce. इस वीडियो में मैंने 25 क्वेश्चंस इंक्लूड किए हैं जिनको आपको एक मॉक टेस्ट की तरह देना है। मतलब क्वेश्चंस को एक बार खुद से अटेम्प्ट जरूर करना, उसके बाद एक्सप्लेनेशन देखना। इससे आपका थॉट प्रोसेस चेंज होगा, ठीक है, आपका सोचने का तरीका बदलेगा। एंड सेकेंड थिंग कि आप लोग क्या किया करो कि फीडबैक ज़रूर दिया करो। ये मैं बिगनर से नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन जो एक दो बार एग्जाम फेस कर चुके हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, क्योंकि जो बिगनर होते हैं वो आपके एक्सपीरियंस से मेरे कॉन्टेंट का जजमेंट करते हैं, कमेंट सेक्शन स्क्रॉल करते हैं। तो जो एक दो बार एग्जाम दे चुके हैं तो अपना फीडबैक ज़रूर दिया करो, क्योंकि एयरफोर्स का जो सिलेक्शन बोर्ड है उसको मैंने बहुत करीब से देखा है, मुझे पता है कि किस तरह के पैटर्न से क्वेश्चंस वो देख सकता है। लेकिन बिगनर को मैं कैसे ट्रस्ट दिलाऊं, तो इसलिए आप ही वो जरिया हो जो, जो हम लोगों के बीच में एक ट्रस्ट का एक बिलीफ सिस्टम क्रिएट कर सकते हो। तो बस यही रिक्वेस्ट है कि फीडबैक जरूर दिया करो। आपको लगे कि हाँ एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है तो वो कहो, नहीं लगे तो वो कहो। और बाकी कंटेंट वाइज क्वेश्चंस में कोई कमी नहीं है, ये आपको रियलाइज़ हो जाएगा। जैसे ही आप 25 क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर लोगे तो आपको पता चल जाएगा कि लेवल यही रहने वाला है, ठीक है। तो एंजॉय करो वीडियो को। फर्स्ट क्वेश्चन है, एक पिंड को अर्थ से इतनी वेलोसिटी से प्रोजेक्टाइल किया गया तो उसके द्वारा मैक्सिमम हाइट और रेंज क्या होगी। तो देखो, सबसे सभी क्वेश्चंस को आप पहले खुद से एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो इस क्वेश्चन के लिए आपको पता होना चाहिए कि वेलोसिटी के दो कंपोनेंट होते हैं, एक होता है we cos theta, एक होता है we sine theta. तो मैं आपको बता दूं, जो कॉस थीटा होता है वो क्षैतिज घटक होता है और जो साइन थीटा होता है वो वर्टिकल यानी कि ऊर्ध्वाधर घटक होता है। अब देखो, इस क्वेश्चन को वेलोसिटी को देख के आप समझ जाना चाहिए, क्योंकि आई कैप का जो कंपोनेंट होगा वो आई कैप क्या होता है, आई एक्स एक्सिस के अलोंग होता है वाई, और जे वाई एक्सिस के जे कैप होता है वो। तो इसलिए अगर हम देखें तो जो कॉस थीटा यानी कि क्षैतिज घटक का मान है वो तीन लिख सकते हैं और दस जो है वो we sine theta का मान लिख सकते हैं। कितना लिख सकते हैं, दस। ये दो बातें जिसने इस क्वेश्चन को देख के कर ली, फिर उसके लिए क्वेश्चन इतना टफ नहीं रहेगा, क्योंकि अब हमें क्या फाइंड करना है, मैक्सिमम हाइट। मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला रहता है V square sine square theta बटे टू जी, ठीक है। अब ऊपर वाली चीज़ को हम we sine theta का होल स्क्वायर लिख सकते हैं और we sine theta हमारा कितना है, दस, क्योंकि साइन थीटा का मतलब ऊर्ध्वाधर घटक और ऊर्ध्वाधर घटक मतलब जे कैप का कोएफिशिएंट वो हमारा दस है, तो ऊपर हम दस का होल ऑफ स्क्वायर लिखेंगे तो ऊपर हो जाएगा सौ और नीचे हो जाएगा टू इंटू जी का मान दस। तो इसको जब कट करेंगे तो बीस से सौ को पाँच बार कट करेंगे, यानी कि हमें हाइट कितनी मिल गई, पाँच। अब देखो सभी ऑप्शंस में हाइट इसमें शुरू में पाँच नहीं है, इसमें पाँच नहीं है, इसमें पाँच नहीं है, इसमें पाँच है, तो ये हो गया। लेकिन आप ये तो आपको हो गया एग्जाम अप्रोच, लेकिन पता ये भी होना चाहिए कि रेंज कैसे फाइंड करते हैं, क्योंकि इन अगर इन केस रेंज ही केवल पूछी तो फिर क्या करोगे इसी क्वेश्चन के लिए। रेंज का फॉर्मूला होता है R is equal to U square sine टू थीटा बटे जी, ठीक है। अब देखो यू स्क्वायर को हम you square लिखा रहने देते हैं, साइन टू थीटा को हम लिख सकते हैं two sine theta cos theta, two sine theta cos theta बटे जी, और ऊपर you square भी है तो एक यू हम इसमें लगा देते हैं, एक यू हम इसमें लगा देते हैं क्योंकि you square था, ठीक है। ये टेक्निक है इसकी। अब देखो you sine theta मतलब ऊर्ध्वाधर घटक, ऊर्ध्वाधर घटक कितना है दस, यानी कि दो गुणा you sine theta की जगह पे हम दस लिख सकते हैं और you cos theta की जगह पे हम तीन लिख सकते हैं बटे जी, जी का मान कितना है दस, तो जब दस से ये दस कटा तो हमारा जो रेंज है वो कितना मिल गया, छः मिल गया, यानी कि ए इसका राइट आंसर। तो देखो प्रोजेक्टाइल मोशन में आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है, ठीक है गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी पिंड का मोमेंटम यानी कि संवेग 50% इंक्रीज कर दें तो उसकी काइनेटिक एनर्जी कितने परसेंट इंक्रीज हो जाएगी। और सेकंड क्वेश्चन थर्ड है कि अगर मोमेंटम में 50% का डिक्रीज कर दें तो उसकी काइनेटिक एनर्जी में कितना परसेंट का चेंज होगा। तो देखो दोनों ही क्वेश्चन ध्यान से समझना। मैं आपको देखो ये क्वेश्चन ऐसे हैं जो फ्रिक्वेंटली पूछे जाते हैं और आपको मैं सिंपलेस्ट अप्रोच बताऊंगा। आपको पता है कि जो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है, एक मिनट समझने पे फोकस करना, होता है हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है। एक बार मैं पेन को थोड़ा और मोटा कर लूँ, ठीक है। तो जो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है वो होता है हाफ एम वी, एक बार इसको हटा लूँ यार ये, ठीक है। अब देखो क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर, अगर हम एम से ऊपर और एम से नीचे डिवाइड कर दें तो ये ऊपर एम स्क्वायर we square हो जाता है, ठीक है। क्या हो जाता है, एम स्क्वायर we square, जिसको हम मोमेंटम लिख सकते हैं, यानी कि हाफ पी स्क्वायर बटे एम, ये हो गया के, यानी कि के जो होता है वो मोमेंटम के स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। अब देखना आप के हमें यानी कि काइनेटिक एनर्जी मिल गई director directly proportional to momentum, यानी कि संवेग का स्क्वायर के। अब देखो मैं आपको एक बात, एक, एक ऐसा बाण दूं जिसको चला के आप अपना सिलेक्शन इंश्योर कर सकते हैं। वो बाण ये है कि पूरी Physics में कहीं भी ऐसा रिलेशन मिल जाए दो चीज़ों का जिसमें एक चीज़ उसके स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो। जैसे कि टाइम पीरियड के बहुत सारे ऐसे फॉर्मूले होते हैं, जैसे वेलोसिटी होती है तो वेलोसिटी का स्क्वायर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है टाइम पीरियड के। तो पूरी Physics में ऐसे बहुत सारी जगह आपको ये चीज़ मिलेगी कि उसमें इतने परसेंट इंक्रीज किया जाए। तो जिसका स्क्वायर होता है, याद मेरी बात ध्यान से सुनना, जिसका स्क्वायर होता है उसमें अगर परसेंटेज चेंज दिया जाए और उसका पूछा जाए तो आपको क्या करना है, एक फॉर्मूला याद रखना है, x plus y plus x y बटे हंड्रेड, ठीक है। अब इसको फॉर्मूले को पता होना और इसको यूज़ करना दो डिफरेंट चीज़ें हैं, पता तो सबको है। तो अब इसमें जो x है वो आपका परसेंटेज इंक्रीज या डिक्रीज है। अब देखो, अब जैसे इंक्रीज होता है तो हम उसका प्लस वैल्यू रखते हैं, यानी कि प्लस का पचास रखेंगे, प्लस वाई का मान भी पचास हुआ है परसेंट, और प्लस पचास गुणा पचास बटे सौ करेंगे, पचास गुणा पचास बटे सौ, तो पचास और पचास सौ हो जाएगा, और पचास का पचास में गुणा होगा तो पच्चीस सौ होगा, नीचे से दो जीरो कट के तो पच्चीस बचेगा इधर, यानी कि पचास और पचास सौ और पच्चीस एक सौ पच्चीस, यानी कि फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर तो एक सौ पच्चीस हो गया।
लेकिन आपको ये भी पता होना चाहिए कि डिक्रीज हो गया तो इस फॉर्मूले को कैसे यूज करेंगे, क्योंकि इस ऑप्शन में भी 125 होगा जो कि मेन जो लड़के कर देंगे जो गलत होगा। क्योंकि मैंने अभी आपको सिखाया कि फॉर्मूला लगाना, जिसमें मैंने आपको एक बात बताई कि जैसे x plus y plus x y बटे हंड्रेड, अब इसमें अगर इंक्रीज हुआ है तब तो हम प्लस पचास रखते हैं, लेकिन इसमें अगर डिक्रीज हुआ है तो उसका मान माइनस पचास रख दो, तो माइनस पचास माइनस पचास माइनस पचास गुणा माइनस पचास करेंगे तो ऋण और ऋण धन बना देगा तो प्लस का पच्चीस सौ हो जाएगा, और पच्चीस सौ बटे सौ करेंगे तो दो जीरो कट जाएंगे तो प्लस का पच्चीस ये और माइनस का सौ ये, तो माइनस का हंड्रेड और प्लस का पच्चीस, then you will get minus का सेवेंटी फाइव। यानी कि फाइनली हमें दिखा कि पचहत्तर परसेंट का माइनस का चिन्ह क्या शो करता है कि डिक्रीज हुआ है। तो इस क्वेश्चन में क्या हो गया कि सेवेंटी फाइव परसेंट का डिक्रीज हुआ है, यानी कि डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो देखो इस तरह के आपको चीज़ें आना बहुत ज़रूरी है। ये वेव का इक्वेशन दिया है ए साइन, देखो आपको पता होगा y is equal to A sine omega t minus k x, ठीक है। उसी के फॉर्मेट से जब इसकी कंपैरिजन कराएंगे, देखो आई मैं आशा करता हूँ कि आप लोग एक बार खुद से इनको ज़रूर कर रहे होंगे और वीडियो के एंड में अपना स्कोर ज़रूर बताएंगे कि आउट ऑफ ट्वेंटी फाइव आपने कितने कर पाए। तो मैंने आपको जब ये पढ़ाया था तब मैंने बताया था कभी-कभी क्या होता है, यहाँ पे देगा दो सौ टी और यहाँ पे देगा कि पचास एक्स और आपसे डायरेक्ट वेलोसिटी पूछता है। तो वेलोसिटी का आपको डायरेक्ट क्या होता है फॉर्मूला, ओमेगा में यानी कि टी के कोफिशिएंट में आप एक्स के कोफिशिएंट यानी कि के से डिवाइड कर दो तो डायरेक्ट हमें वेलोसिटी मिलती थी। सिमिलरली अभी जो ए बटे बी की ही इन्होंने डायमेंशन पूछ दी, ए मतलब ओमेगा यानी कि टी का कोफिशिएंट और बी मतलब एक्स का कोफिशिएंट यानी कि के। तो जो होता तो फॉर्मूला वो वेलोसिटी का था, तो जो डायमेंशन वेलोसिटी की होगी वही डायमेंशन इसकी हो जाएगी। तो वेलोसिटी की क्या होती है मीटर पर सेकंड, यानी कि एल टी की पावर माइनस वन, यानी कि वी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। एक पत्थर को डोरी से एक सर्कुलर पथ में कांस्टेंट एंगुलर वेलोसिटी से घुमाया गया, ठीक है। इसका जो एंगुलर मोमेंटम यानी कि कोणीय संवेग है वो जे गिवन है। अब क्या किया गया, अब की बार डोरी की लेंथ को आधा कर दिया, ठीक है, उसकी लंबाई को क्या कर दिया, आधा कर दिया। अब क्या है, लेकिन जो एंगुलर वेलोसिटी है वो हमने कांस्टेंट रखा यानी कि वही रखा, तो फिर नया एंगुलर मोमेंटम, नया कोणीय संवेग क्या होगा। अब देखो एंगुलर जो मोमेंटम होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, J is equal to I omega होता है, यानी कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया में अगर उसका हम एंगुलर वेलोसिटी से गुमा गुणा कर दें तो फिर हमें वो मिल जाता है एंगुलर मोमेंटम। अब देखो, अब J is equal to I बराबर क्या होता है, M R square, moment of inertia क्या होता है, M R square into omega. तो फाइनली अगर ओमेगा कांस्टेंट है तो फिर अब पत्थर वही है यानी कि उसका मास भी कांस्टेंट है, तो जो उसका जे है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है उसकी रेडियस के स्क्वायर के।
अब देखो जो जैसे इस ये डोरी है, इसमें हमने ये पत्थर बांधा और उसको जब घुमाएंगे जो सर्कल बनेगा तो उसकी जो डोरी की लेंथ होगी वही तो मेरी रेडियस होगी, यानी कि इनिशियली जो रेडियस होगी और वो उसका अगर हाफ कर देंगे तो बाद में आर बाई टू करेंगे तो ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। कैसा है? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो अगर हमने रेडियस आधी करी है तो उसका स्क्वायर, यानी कि उसका स्क्वायर मतलब एक बट्टे चार से हमारा वो हो जाएगा, घट जाएगा, यानी कि जो जे है वो जे बाई फोर हो जाएगा। तो बस ये है कि ऐसे क्वेश्चंस टफ नहीं होते हैं, लेकिन अगर आपने एग्जाम से पहले एक बार नहीं किए हैं देन आपको प्रॉब्लम हो सकती है। अदरवाइज़ अब मैं क्या है कि मैं इतने मॉक टेस्ट आपको करा दूंगा एग्जाम तक कि कोई आपको नया क्वेश्चन एग्जाम में ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं लगेगा। देखो 20 में से मैं 25 में से मैं 20 का प्रॉमिस कर रहा हूँ आपसे, 20 क्वेश्चन एटलीस्ट अगर आप अच्छे से मेहनत करते हो तो 20 क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपको बिल्कुल फेमिलियर होंगे, मतलब उनको एक दो बार आपने देखा होगा, बस मे बी डेटा थोड़ा चेंज दिख जाए, क्योंकि physics में कॉन्सेप्ट तो वही है। इलेवंथ और ट्वेल्थ के जितने भी कॉन्सेप्ट पे आपके वो बन रहे हैं क्वेश्चंस, वो आप लोग देख रहे हो कि मैं सभी करा दे रहा हूँ आपको। तो अगर आपको अपने आप में अंदर से आवाज़ आ रही है कि नहीं हाँ मेरी physics इन्हेंस हो रही है, physics इंप्रूव हो रही है, तो फिर देखते हैं एग्जाम में क्या होता है। और बाकी पिछले सेशंस में बहुत सारे लड़के, आप फीडबैक देखा करो पिछले वीडियोस का, बहुत सारे लड़के बताते हैं, फ़ोन करते हैं कि sir as it is seven question मिले, सिक्स क्वेश्चन मिले। तो आप उसका नीड जो है वो चिंता मत करो कि रिलेवेंट है या नहीं, वो मुझ पे छोड़ दो, आप बस पढ़ते जाओ। एक क्या है कि बल आघूर्ण यानी कि टॉर्क, एक सेकंड में इसको थोड़ा जूम, हाँ क्वेश्चन क्या है कि उसका जो एंगुलर मोमेंटम है वो जे से फोर जे हो जाता है, कितने टाइम में? चार सेकंड में। तो उसका टॉर्क का जो मैग्नीट्यूड है वो क्या होगा? देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन ये भी है, अगर आपको टॉर्क का डेफिनेशन पता है तो इसको आप without using pen and paper कर सकते हो। तो टॉर्क होता क्या है? वैसे तो टॉर्क होता है बल, क्या होता है बल, बल गुणा लंबवत दूरी। तो यहाँ पे इन टर्म्स ऑफ ये आप अगर इसकी बात करें एंगुलर, तो उसमें क्या होता है, टॉर्क क्या होता है, चेंज इन आपका चेंज इन जो मोमेंटम होता है बटे चेंज इन टाइम, वही तो टॉर्क होता है। अब आप सिंपली क्या करो, देखो हर क्वेश्चन में आदत ये मत डाल लो कि हमें पेपर और पेन उठाना ही है। आपको टॉर्क का डेफिनेशन पता है कि उसका जो एंगुलर संवेग यानी कि कोणीय संवेग में परिवर्तन हो रहा होगा उसको हम समय के परिवर्तन से डिवाइड कर दे तो हमें बलाघूर्ण मिल जाता है। अब देखो चेंज इन जो एंगुलर मोमेंटम है वो कितना हुआ है, जे से फोर जे हो गया, तो चेंज कितना का हुआ, फाइनल माइनस इनिशियल मतलब चेंज होता है, तो जो चेंज है वो थ्री जे का हुआ ऊपर, तो थ्री जे बटे कितने टाइम में हुआ, टाइम का चेंज कितना है चार सेकंड, क्योंकि च-, चार सेकंड में ये हुआ है तो चार, तो हमें दिख रहा है ए ऑप्शन सही हो गया, थ्री बटे फोर जे। तो अब तो आपको फीलिंग आने लगी होंगी कि हाँ नहीं आपकी बार एग्जाम में परफॉर्मेंस अच्छा करना है। जल से भरी एक बाल्टी चार मीटर त्रिज्या के ऊर्ध्ववृत्त में इस प्रकार घुमाई जाती है कि जल नीचे नहीं गिरता है, तो एक चक्कर का मैक्सिमम टाइम कितना होगा? देखो इसको प्रैक्टिकली आप सबने किया होगा, जब आप किसी बाल्टी में पानी लो और उसको उस वेलोसिटी से घुमाओ जो उसका वाटर जो है नीचे ना फैले, पानी ना फैले, तो उसमें पूछ रहा है कि एक सर्कल में यानी कि कितना टाइम लगेगा।
तो देखो टाइम यानी कि समय बराबर जो होता है टाइम पीरियड, वो क्या होता है, दूरी बटे चाल। अब एक सर्कल को पूरा करने में दूरी उसकी परिधि, उसकी सर, उसकी जो परिधि क्या होती है, पेरीमीटर, उतना ही तो दूरी चलेगा, यानी कि टू पाई आर. समय बराबर दूरी बटे चाल, चाल का मतलब उसकी वेलोसिटी, ठीक है। लेकिन अब इसमें यहाँ पे ये एक प्रॉब्लम है कि वेलोसिटी दी नहीं गई है, लेकिन कोई बात नहीं, दी नहीं गई है तो हमें तो पता है टू, पहले हम ऊपर लिखते हैं चाल बराबर दूरी, दूरी कितनी है टू पाई, पाई का मतलब तीन दशमलव एक चार, ठीक है, तीन दशमलव एक चार इंटू आर, आर का मतलब उसकी रेडियस बाल्टी की जो उसकी त्रिज्या है वो कितनी है चार मीटर, बटे उसकी वेलोसिटी। अब वेलोसिटी क्या है, आपको जब घुमाया जाता है ऊर्ध्वाधर में तो इस कुछ इस टाइप के लिए आपको वेलोसिटी कौन सी रखनी है, मिनिमम, जो कितनी होती है अंडर रूट जी आर. तो अंडर रूट जी आर रखेंगे तो अंडर रूट जी का मान 9.8 दिया हुआ है और आर का मतलब रेडियस कितनी है 4, ठीक है। अब देखो जब 4 जो है वर्गमूल से बाहर आएगा तो 2 बचेगा, ठीक है, और 2 से ये 2 कट जाएगा। जब 9.8 का स्क्वायर रूट लेंगे तो वो 3.14 आएगा। तो फाइनली हमें टी कितना मिल गया, 4 सेकेंड मिल गया। अब आप ये मेमोराइज थोड़ा आप इफेक्ट है इसको याद कर लेना या समझ लेना कि जब इस तरह का क्वेश्चन आ जाए तो इसमें नीचे जो वेलोसिटी रखेंगे वो हम कौन सी रखेंगे, अंडर रूट जी आर. कण विरामावस्था से चलना प्रारंभ करता है, इसका जो एसेलरेशन है वो ए टाइम टी जो ग्राफ है, एसेलरेशन और टाइम का हमें ग्राफ प्लॉट करके दिया है क्वेश्चन में, और हमें पूछा गया है कि जो पार्टिकल द्वारा मैक्सिमम वेलोसिटी है वो क्या है। तो देखो बहुत यूनिक क्वेश्चन है, इसके लिए आपको क्या है कि एसेलरेशन होता क्या है, एक्सेलरेशन होता है चेंज इन वेलोसिटी बटे चेंज इन टाइम। अगर हम यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई करें देन हमें जो चेंज इन वेलोसिटी है वो कितना मिलेगा, ए डी टी। अब आप देखो यहाँ से आपको कुछ दिख रहा है, यहाँ से आपको ये दिख रहा है कि इसका जो एरिया बाउंडेड होगा इस कर्व का, क्योंकि यहाँ पे अगर हम इंटीग्रेशन कर दें तो जो इसका एरिया बाउंडेड बाई कर्व होगा वही तो चेंज इन वेलोसिटी होगा। तो बस हमें यही समझना था, यानी कि इस ग्राफ के द्वारा जो एरिया बाउंडेड हुआ है वही हमारा चेंज इन वेलोसिटी है। इट मीन्स एरिया क्या है, एरिया होता है half into base into base कितना है, ये डिस्टेंस कितनी है 11 इंटू परपेंडिकुलर हाइट ये कितना है 10। तो यहाँ से हमें जो एरिया है वो कितना मिल गया 55, ठीक है, 55 मीटर पर सेकेंड। अब ये हमें क्या मिला, चेंज इन वेलोसिटी मिला, लेकिन हमें मैक्सिमम वेलोसिटी फाइंड करना है, तो मतलब चेंज इन वेलोसिटी मतलब v final minus v initial. तो इनिशियल तो जीरो है क्योंकि विरामावस्था से चला था, तो हमारा 55 माइनस जीरो यानी कि 55 ही हमारा मैक्सिमम वेलोसिटी हो जाएगा, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। देखो ऐसे क्वेश्चंस आप इग्नोर नहीं कर सकते हो क्योंकि इस इन क्वेश्चंस के बहुत हाई चांसेस हैं आपके पेपर में दिखेंगे। नेक्स्ट है एक पार्टिकल इनिशियल वेलोसिटी जिसकी दी गई है और एक्सेलरेशन दिया है, तो आफ्टर टेन, टेन सेकेंड उसकी चाल क्या होगी। कुछ नहीं, वेलोसिटी का जो क्या होता है v is equal to initial velocity plus acceleration into टाइम, यही तो होता है। अब आप ये बताओ कि हमें फाइंड क्या करना है, वी फाइनल, इनिशियल कितनी थी, three I plus four J, ठीक है, प्लस एक्सीलरेशन कितना था, एक्सीलरेशन था zero point four J I plus zero point three J. अब इसमें मल्टीप्लाई किससे करेंगे, टी से, टी का मतलब दस। अब देखो मैं ध्यान से समझना कि थ्री आई और जब आपका जीरो पॉइंट थ्री में दस का अंदर गुणा करेगा तो ये थ्री जे हो जाएगा और ये फोर, फोर आई हो जाएगा। तो जब थ्री आई में ये फोर आई, ये फोर आई कैसे हो जाएगा, क्योंकि ये डेसिमल इस दस से ख़त्म हो जाएगा, तो फोर आई और थ्री आई कितना हो जाएगा, सेवन आई। इस सिमिलरली फोर जे और थ्री जे कितना हो जाएगा, सेवन जे, यानी कि फाइनली हमें मिल गया seven I plus seven J, यानी कि उसका जब हम अब हम मैग्नीट्यूड निकालेंगे तो स्क्वायर रूट करेंगे सेवन का स्क्वायर प्लस सेवन का स्क्वायर, यानी कि टू सेवन रूट टू इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखो ये ऐसे क्वेश्चन है, कैलकुलेशन आप देख लो, बाकी मैंने आपको एक फॉर्मेट बताया कि कैसे आपको अप्रोच करना है।
क्वेश्चंस को भी एक बार खुद से करो कि एक कण है जो 25 सेंटीमीटर रेडियस के सर्कुलर पथ पे दो परिक्रमण यानी कि दो चक्कर पर सेकंड लगा रहा है, तो उसका क्या बताना है, एक्सीलरेशन। सेकंड क्वेश्चन में ऑल्सो एक मीटर की रेडियस है, अब की बार पाँच सेकंड लगा रहा है, पाँच चक्कर लगा रहा है पर सेकंड, तो फिर अभिकेंद्र यानी कि एक्सीलरेशन, एक्सीलरेशन जो सेंट्रीपिटल एक्सीलरेशन है वो बताना है। तो देखो for this type of question आपको क्या पता होना चाहिए, जो अभिकेंद्रीय बल का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, एम वी स्क्वायर बटे आर। फोर्स क्या होता है, मास इंटू एक्सीलरेशन, यानी कि अभिकेंद्रीय त्वरण यही तो होता है, वी स्क्वायर बटे आर. बस अब वी, अब यहाँ पे हमें ओमेगा है तो वी को हम ओमेगा से रिप्लेस कर देते हैं, वी बराबर क्या होता है, आर ओमेगा. देखो एक बार मेरी बात सुनो, हमने एक्सीलरेशन जो अभिकेंद्रीय त्वरण है इसको आप डायरेक्ट याद भी रख सकते हो, वो होता है क्या, वी स्क्वायर बटे आर. अब वी होता है आर ओमेगा, तो आर ओमेगा का होल ऑफ स्क्वायर करेंगे ऊपर बटे आर, तो ऊपर हो जाएगा आर स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर बटे आर, आर से आर कट गया, तो फाइनली हमें ए का फॉर्मूला क्या मिला, आर ओमेगा स्क्वायर. ठीक है, जो एक्सीलरेशन है वो होता है आर ओमेगा स्क्वायर. अब ओमेगा क्या होता है, ओमेगा को रिप्लेस करते हैं टू पाई एन से, टू पाई एन का स्क्वायर। अब बस अब जो इसी को एक और फाइनली जो कंक्लूजन फॉर्मूला है वो क्या है, four pi square N square R. इस फॉर्मूले को आप अगर याद रख पाओ तो आपका थोड़ा सा टाइम सेव हो जाएगा एग्जाम हॉल में, जो क्या जो आपका अभिकेंद्रीय त्वरण का। अब देखो फोर पाई स्क्वायर, जहाँ पे एन होता है कि एक सेकंड में कितने चक्कर लगा रहा है, जैसे इसमें एन का मान दो है और इसमें एन का मान पाँच है, तो पहले वाले क्वेश्चन में एन का मान दो रखेंगे तो दो का वर्ग चार हो जाएगा, चार, रेडियस का मान पच्चीस सेंटीमीटर है, पच्चीस सेंटीमीटर को हम मीटर में बनाएंगे तो पच्चीस बटे सौ हो जाएगा। ठीक है, पच्चीस बटे सौ को हम इस चार से काट देंगे तो फोर पाई आर स्क्वायर इसका राइट आंसर आ गया। ठीक है, और सेकंड क्वेश्चन की बात करें तो उसमें क्या है कि फोर पाई स्क्वायर एन का मान कितना है, पाँच चक्कर लगा रहा है ना पर सेकंड, तो पाँच का वर्ग करेंगे पच्चीस, रेडियस एक थी तो पच्चीस का गुणा चार में होगा तो उसका सौ पाई स्क्वायर आ जाएगा। ठीक है, तो फिलहाल हमें इन दो क्वेश्चन से क्या है कि ये मैं सजेस्ट करूँगा कि आप डायरेक्ट याद रखो कि जो एक्सीलरेशन होता है वो होता है four pi square N square R. तो आपका थोड़ा सा टाइम से हो जाएगा और टाइम बहुत टाइम मैनेज करना है एग्जाम में, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में बहुत ज़रूरी होता है। मोटरसाइकिल चालक ऊर्ध्वाधर तल में आर त्रिज्या के वृत्ताकार पथ पर मोटरसाइकिल चलाता है। उसके पथ के उच्चतम यानी कि हाईएस्ट पॉइंट पे, देखो हाईएस्ट पॉइंट पे यहाँ पे एंगल होता है 180, ठीक है, और वेलोसिटी कितनी होती है उच्चतम बिंदु पे मिनिमम होती है और मिनिमम पॉइंट पे जहाँ पे जीरो एंगल होता है वहाँ पे मैक्सिमम होती है। तो मिनिमम कितनी होती है, मैक्सिमम पॉइंट पे मिनिमम होती है, वो होती है अंडर रूट जी आर. आपको याद आया मैंने अभी एक पीछे क्वेश्चन कराया था जिसमें पानी नहीं फैलने वाला। तो अगर क्या है कि इसमें ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, लेकिन देखो फिर मैं बता दूं आपको ये नेवी के लिए ज़्यादा रेलेवेंट है रेदर एयरफोर्स के कंपैरेटिवली। नेवी में ऐसे क्वेश्चंस बहुत आते हैं। तो कौन से पहिए, जब एक कार है, आप इसको प्रैक्टिकली खुद से इमेजिन करो, इमेजिनेशन करो कि कार अगर आप चला रहे हो, ड्राइव कर रहे हो और आप सर्कुलर पथ पे जब मुड़ोगे तो बाहर वाले पहिए जो हैं वो थोड़ा ऊपर उठ जाते हैं, ठीक है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, भीतर वाले मुड़ना पॉसिबल है नहीं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब देखो फ्रिक्शन, यदि फ्रिक्शन एंगल यानी कि थीटा हमें दिया हुआ है कॉस इनवर्स चार बटे पाँच, अगर हम इनवर्स इधर ले जाएं तो कॉस थीटा हम कितना लिख सकते हैं, चार बटे पाँच कॉस थीटा कह सकते हैं। अगर कॉस थीटा चार बटे पाँच है, कॉस थीटा में होता क्या है, L A L K K A, तो कॉस थीटा मतलब आधार बटे कर्ण, तो आधार कितना है इसका चार और कर्ण कितना है पाँच, तो ये हमारा तीन आ जाएगा। अब देखो हम टेन थीटा निकाल सकते हैं, टेन थीटा इससे अगर हम निकालेंगे तो वो कितना हो जाएगा, आ, लंब बटे आधार तीन बटे चार। अब म्यू एस क्या होता है, स्थैतिक घर्षण गुणांक जो होता है कोफिशिएंट, वो टेन थीटा ही तो होता है, म्यू एस बराबर टेन थीटा, तो वो कितना आ गया तीन बटे चार, यानी कि सी इसका राइट आंसर हो गया। मोशन के हाईएस्ट पॉइंट पे वेलोसिटी और एक्सीलरेशन के बीच में डायरेक्शन बतानी है क्या होती है। तो आप देखो ये प्रोजेक्टाइल मोशन है, ठीक है, इसका वेलोसिटी का कंपोनेंट जो वर्टिकल वाला होता है वो तो वर्क करता नहीं है, तो इसको इग्नोर करो। जो हॉरिजॉन्टल है वही तो वर्क, यानी कि वेलोसिटी की डायरेक्शन ये हुई, और जो ग्रेविटेशन गुरुत्व है वो नीचे की तरफ लगेगा, यानी कि बोथ आर परपेंडिकुलर, यानी कि दोनों क्या है, सॉरी विपरीत नहीं, परस्पर लंबवत। और अगर एंगल पूछा जाता है 90। और प्रोजेक्टाइल मोशन से कुछ फैक्ट आप लिख लो अगर नहीं पता है। अगर आर वन रेंज सपोज ये कहता है कि थीटा वन एंगल पे हमने फेंका और हमें रेंज आर वन मिली, और थीटा टू पे फेंका तो are to मिली, तो जो sum of theta one theta two होता है वो नब्बे होता है। इट मीन्स अगर कोई तीस पे फेंकता है कोई और कुछ रेंज मिलती है तो वही रेंज हमें साठ पे भी मिलेगी, ठीक है। यानी कि अगर दोनों का सम एंगल्स का नाइन्टी है, यानी कि दोनों एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट हैं, तो फिर उनकी रेंज इक्वल मिलती है। सेकंड, जो रेंज मैक्सिमम किस एंगल पे मिलती है वो फोर्टी फाइव में मिलती है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये तो हो चुका है शायद इस गेंद वाला। अब देखो ये आप कर सकते हो, ये कुछ इजी क्वेश्चंस भी हैं। देखो वही है, आपको एक एनालाइज करो आपकी ऐसे जो लेवल है ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस का वो सारे ही टफ नहीं होते हैं, नहीं तो बच्चे कैसे स्कोर करते हैं। नाइनटीन नाइनटीन अभी एक लड़का कोई कमेंट किया था कल कि अपना स्कोर कार्ड दिखाओ, तो भाई आप जाओ वीडियो में, पिछला मैंने जब चैनल स्टार्ट किया था तो उसी वीडियोज़ के दम पे आज मेरा चैनल यहाँ पहुँच पाया है। आप जाके देखना, मैंने ग्रीन कार्ड शो किया था और एक वीडियो में अपना स्कोर कार्ड शो किया था। आप ढूंढो, उनको सर्च करो, मैं कोशिश करूँगा अगर दे पाया तो लिंक भी दे दूँगा। मेरे 19 मार्क्स हैं और हाँ तब नेगेटिव मार्किंग नहीं थी, लेकिन उसके बाद से ही स्टार्ट हुई है। लेकिन 90 मार्क्स स्कोर कर पाना भी Physics में कोई टफ नहीं है, अगर मैंने किया है और तो आप भी कर सकते हो, ठीक है। मेरे पास तो इतने रिसोर्सेज नहीं थे तब, यूट्यूब पे कोई इतना अच्छा कंटेंट नहीं देता था। मैं आपको एकदम रिलेवेंट चीज़ें बता रहा हूँ, तो कोई टफ नहीं है। हाँ नेगेटिव मार्किंग हो गई है, लेकिन मेहनत करोगे तो बहुत कुछ अचीव कर सकते हो। ऐसा कुछ नहीं जो अचीवेबल नहीं है। बस इस तरह की जो नैरो थिंकिंग है वही हमारा जो सक्सेस है वो कहीं ना कहीं डिटरमाइन करती है। क्योंकि आप पहले से ही ऐसी चीज़ें सोच के अगर बैठ जाओगे तो फिर क्या होगा। कुछ एक केशनली है, उसका डायमीटर अगर दोगुना कर दिया, देखो I think in questions को कराने का कोई मतलब नहीं है, तो आप सभी कर लोगे। अगर डायमीटर दोगुना कर दिया गया तो फिर वो कितना चढ़ेगा, ठीक है। ये तो हाँ जो भी ये टच कॉन्टैक्ट एंगल होता है ये आप देख लेना, क्योंकि ये मुझे नहीं लगता है कि मैं इनमें बता के टाइम वेस्ट। हाँ ये भी आप देख लेना, इसका जो कॉन्वेक्स हो जाएगा, इसका भी कॉन्वेक्स हो जाएगा, जो कैपिलरी में जो उसकी बॉटम की जो शेप है वो, और ये फर्स्ट वाला। मुझे कराने शायद एक दो क्वेश्चन और हैं जो आपको कुछ सिखा सकते हैं। उन फैक्ट को भी इग्नोर नहीं करना, उनको याद कर लेना। अब देखो एक फव्वारा है, ठीक है, फाउंटेन है, उसका जो रेंज पूछा गया है चारों ओर कितना एरिया आकर वो गीला कर देगा। तो देखो फव्वारा है, आपको पता है कि अगर अपने चारों ओर पानी छिड़कता है तो वो ऐसे प्रो, पानी प्रोजेक्टाइल मोशन करता है, चाहे इधर करे चाहे इधर। यानी कि अगर हम एरिया की वाइज करें, एरिया पूछा है तो पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। अब आर का मान क्या रख दें हम, आर का मतलब क्षैतिज परास, तो जो मैक्सिमम आर, आर मैक्सिमम का फॉर्मूला क्या होता है, आर मैक्सिमम क्या होता है, U square sine square sine two theta बटे जी होता है। यानी कि साइन टू थीटा तो फोर्टी फाइव रखेंगे तो वन हो जाएगा, यानी कि आर मैक्सिमम का फॉर्मूला होता है you square बटे जी। अब आर मतलब रेडियस, तो रेडियस कंसीडर करें तो उसका एरिया क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर, आर इसका स्क्वायर करेंगे तो you square का स्क्वायर you की पावर फोर हो जाएगा और जी का स्क्वायर हो जाएगा जी स्क्वायर। तो हमें दिख रहा है कौन सा ऑप्शन, सी ऑप्शन इसका राइट आंसर हो गया। कितना अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट फर्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है कि टेम्परेचर में जब हम इंक्रीज करेंगे तो लिक्विड की जो विस्कोसिटी है वो क्या होती है और गैसेस की, तो गैसेस की बढ़ती है और लिक्विड्स की घटती है। याद रखना, ताप बढ़ाने से अधिकांश द्रवों की श्यानता घटती है और गैसों की श्यानता बढ़ती है। स्टोक्स ने एक नियम दिया था फोर्स श्यान बल का, वो क्या दिया था, six pi eta R V. ये हमें क्या सिखाता है कि जो श्यान बल होता है वो उसकी वेलोसिटी के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, उसकी रेडियस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, उसके विस्कोसिटी कोफिशिएंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल श्यानता गुणांक।
श्यानता गुणांक की बीमा बहुत पूछी जाती है, M L minus one T minus one, ठीक है। तो यही चीज़ें हैं जो अगर आपको अच्छे से देखो कर लेते हो तो फिर आई थिंक हो गए ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस। तो ये था आज का मॉक टेस्ट, आपको कैसा लगा फीडबैक ज़रूर देना। और यार जो आपने कल के वीडियो में प्रतीक को मोटिवेट किया है उसके लिए थैंक यू, ठीक है। और पढ़ते रहेंगे और अनअकैडमी पे आना ना भूलना। कितना छः तारीख को चार बजे मेरी लाइव क्लास है, वहाँ पे वहाँ पे इंटरेक्शन करते हैं। और हाँ यार वहाँ पे मेरा फर्स्ट क्लास है तो हो सकता है मेरे स्टूडेंट वहाँ पे नहीं होंगे तो मुझे थोड़ा आ, अच्छा नहीं लगेगा, ऑड लगेगा, हो सकता है डिमोटिवेट हो जाऊँ। तो आप लोग प्लीज़ प्रेजेंट होके वहाँ मुझे मोटिवेट कर देना, क्योंकि मेरा फर्स्ट क्लास है और मुझे माउस चलाना नहीं आता है, अभी पेन टेप अरेंज नहीं किया है, तो मैं उतना थ्योरेटिकल क्वेश्चन ज़्यादा कराऊंगा, जो फैक्ट होते हैं वैसे क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं मैंने। तो लाइव क्लास है एक घंटे की, बहुत मज़ा आएगा। अगर मेरे बच्चे मेरे साथ होंगे तो मेरा उत्साह बढ़ेगा और मुझे वहाँ पे पढ़ाने में भी अच्छा लगेगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारे जितने भी छात्र Lakshya Airforce के हैं वो आके हमारा उत्साह बढ़ाएंगे वहाँ पे। फर्स्ट डे है तो कहीं मैं डिमोटिवेट ना हो जाऊँ, क्योंकि वहाँ पे अनअकैडमी के लड़के होंगे तो उनको मैं जानता तो हूँ नहीं ना वो मुझे जानते हैं, तो थोड़ा अजीब लगेगा, इसलिए यार प्लीज़ आ जाना आप लोग यार, ठीक है, रिक्वेस्ट कर रहा हूँ।